आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री। StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। Andaman एंड निकोबार आइलैंड की बात करेंगे। भाई बहुत ही पॉपुलर डेस्टिनेशन Andaman एंड निकोबार, आपको पता ही है। लोग हनीमून के लिए वहाँ पे अक्सर जाते हैं। अभी मैंने सेल्यूलर जेल, जिसको काला पानी बोला जाता था, उस पर भी लेक्चर लिया था भाई, किस तरीके की यातनाएँ दी जाती थी, बाबा रे बाबा। तो अब Manipur की Andaman एंड निकोबार में एक peak है, उसको Manipur के नाम पे रख दिया गया। भाई Andaman एंड निकोबार इतनी दूर, अब ये Manipur का क्या लेना देना, ये नॉर्थ ईस्ट स्टेट के नाम पे एक peak को क्यों रखा गया? लेकिन जो भी हो, Manipur के लोगों में खुशी की लहर दौड़ गई है। देखिए Andaman एंड निकोबार एक हिस्टोरिक प्लेस है, क्योंकि यहाँ पे हमारे वीर योद्धाओं को रखा जाता था। सेल्यूलर जेल जो कि नर्क से कम नहीं थी, हमारे जितने स्वतंत्रता सेनानी थे, जो रेवोल्यूशनरी थे, उनको यहाँ पे लाया जाता था और बहुत यातनाएँ दी जाती थी। यहाँ पे आने का मतलब यह था कि आपने देश के लिए कुछ काम किया है। तो अब डेफिनेटली Manipur का भी कुछ इसी से ही नाता रहा होगा। क्या नाता था, हम बात करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रीडम फाइटर्स ऑफ Manipur को ट्रिब्यूट दिया है यहाँ पे। तो यूनियन गवर्नमेंट ने यह बोला है कि माउंट हैरियट, जो कि आइलैंड peak है Andaman एंड निकोबार आइलैंड की, उसको Manipur का नाम दिया जाए। अब इसको माउंट Manipur बोला जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। माउंट हैरियट को अब माउंट Manipur बोला जाएगा, याद रख लेना। तो Manipur में बहुत सेलिब्रेशन हुआ, क्या बात है। माउंट Manipur, अब माउंट हैरियट का नाम बदल के माउंट Manipur कर दिया। देखिए अगर Andaman एंड निकोबार आइलैंड की बात करें तो आपको पता ही है कि एक यूनियन टेरिटरी है। भारत में टोटल 28 राज्य हैं और 8 यूनियन टेरिटरी है। Andaman एंड निकोबार और लक्षद्वीप ये हमारे दो आइलैंड्स हैं। Andaman एंड निकोबार में टोटल 572 आइलैंड है। ये समूह है छोटे छोटे आइलैंड्स का, बहुत ही खूबसूरत है दोस्तों। आप प्लेन से ही Andaman एंड निकोबार जा सकते हो और बे ऑफ बंगाल में है। Andaman सी है ना बे ऑफ बंगाल के, थोड़ा सा इधर आएँगे तो वहाँ पे ये लोकेटेड है, समझ गए। तो अब Andaman में अगर बात करें तो इसमें नॉर्थ Andaman है, मिडिल Andaman है, साउथ Andaman है, ये आप देख सकते हैं। Then there is little Andaman and then there is Nicobar Islands. तो Andaman और निकोबार ये दोनों मिलकर बनाते हैं Andaman and Nicobar Islands. Capital है इसकी पोर्ट ब्लेयर। अभी लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है, यहाँ पे लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं देवेंद्र कुमार जोशी हैं। इंपॉर्टेंट है ये दोस्तों। ज्यादा लोग यहाँ पे नहीं रहते हैं, पॉपुलेशन यहाँ की कम है, 4 लाख के करीब यहाँ पे दोस्त रहते हैं। एरिया भी ज्यादा नहीं है, 8,500 स्क्वायर फीट। और लक्षद्वीप का तो और छोटा एरिया है, वो तो और बहुत ही कम बड़ा है। टेरिटरी लगभग 150 किलोमीटर के आसपास की है, 150 किलोमीटर में फैला हुआ है ये। इधर थाईलैंड भी है, it is separated from Thailand and Myanmar. Andaman sea के इधर जाओगे तो आपको म्यान, इधर म्यांमार और मतलब साउथ ईस्ट एशिया पहुँच जाओगे, म्यांमार और थाईलैंड पहुँच जाओगे। तो वही है कि Andaman आइलैंड है यहाँ पे और निकोबार आइलैंड है, दोनों एक दूसरे से 150 किलोमीटर की दूरी पे हैं। और दोनों को याद रखिएगा, Andaman आइलैंड और निकोबार आइलैंड को क्या सपो, क्या, क्या सेपरेट करता है? अक्सर ये सवाल पूछा जाता है, 10 degree channel, 10 degree channel क्या, 10 degree north parallel latitude, latitude longitude होते हैं ना, तो 10 degree latitude, north of latitude, ये Andaman और निकोबार आइलैंड को सेपरेट करता है। Andaman अलग है, निकोबार अलग है, दोनों को मिला के Andaman और निकोबार बोला जाता है। तो आप जब जाएँगे, जब घूमने जाएँगे तो यहाँ पे आपको जाना पड़ेगा। आइलैंड में हम ये देखते हैं कि अराकान माउंटेन्स मिलेंगी। हम मैंने ज्योग्राफी पे एक लेक्चर आज वो अपलोड होगा, ओशंस, ओशंस के नीचे आपको बहुत बड़ी बड़ी माउंटेन्स मिलेगी, ठीक है। तो अब यहाँ पे भी आपको अराकान आइलैंड जो कि समुद्र के अंदर है वो मिलेगी, मतलब अराकान माउंटेन्स, ये चीज है। तीन डिस्ट्रिक्ट है, निकोबार डिस्ट्रिक्ट, साउथ Andaman डिस्ट्रिक्ट और नॉर्थ और मिडिल Andaman डिस्ट्रिक्ट। और यहाँ पे Andaman and Nicobar command, only tri service geographical command है यहाँ पे इंडियन आर्म्ड फोर्सेस का। तो हमारी आर्मी यहाँ पे बहुत ज्यादा एक्टिव है। Andaman आइलैंड पे ट्राइब्स रहती हैं, सेंटिनलीज पीपल यहाँ पे रहते हैं जो कि अनकॉन्टैक्टेड ट्राइब है, इनसे कांटेक्ट नहीं किया गया था। एक बार एक था नहीं, एक ऑस्ट्रेलियन कौन था कि वो आया था क्रिश्चियनिटी का, बोला कि हम यहाँ पे क्रिश्चियनिटी फैलाएँगे, सेंटिनलीज लोगों को एजुकेट करेंगे, उसको मार दिया था। तो भाई सेंटिनलीज लोगों से बिल्कुल भी कोई कांटेक्ट नहीं है, ये जैसे रह रहे हैं इनको वैसे ही रहने दो, उनको छेड़ना नहीं है। अभी तक ये पुराने ढर्रे पे चल रहा है, पालियोलिथिक टेक्नोलॉजी को ये यूज करते हैं। और Andaman एंड निकोबार में सबसे बड़ा सेल्यूलर जेल, सेल्यूलर जेल यहाँ का सबसे बड़ा टूरिस्ट स्पॉट है। एक जगह एक टाइम पे सेल्यूलर जेल अठारह सौ पंचानवे में बनाया गया था, एक टाइम पे हमें कुछ भी नहीं था, कुछ भी नहीं, खाली एक ऐसे रिमोट आइलैंड्स था, बस लोगों को पनिश करने के लिए यहाँ पे सेल्यूलर जेल में रखा जाता था। लेकिन अब इट इज हाईली डेवलप्ड। मैंने बताया ना कि टूरिस्ट प्लेस है भाई, बहुत ज्यादा रेवेन्यू आता है टूरिज्म से। अब ये आप देख सकते हैं साउथ Andaman में आपको माउंट हैरियट, ये सबसे बड़ी peak भी है साउथ Andaman की, तो अब इसी को ही माउंट Manipur बोला जाएगा, समझिए आप। तो अमित शाह ने, जो हमारे होम मिनिस्टर हैं, उन्होंने ये अनाउंसमेंट किया। पोर्ट ब्लेयर ही गए थे ये, और वहाँ पे बोला कि भाई देखो अब तो हम Manipur, Manipur के जो फ्रीडम फाइटर्स हैं वो सेल्यूलर जेल में बंद थे, इसीलिए हम माउंटेन peak को माउंट Manipur बोल रहे हैं। Manipur का बहुत ही सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन है, पूरे नॉर्थ ईस्ट का इनफैक्ट सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में और फिर अठारह सौ इक्यावन में Manipur ने कभी भी हार मानी ही नहीं। लोग यहाँ पे लड़ते गए और एक इकलौता स्टेट है जिसका खुद का संविधान था।
तो Manipur के जो हीरो थे, युवराज टिकेंद्रजीत और जनरल थंगर, इनको यहाँ पे पब्लिकली हैंग किया गया था, इनको फांसी दी गई थी। दे वर हीरोज और इसीलिए इनकी याद में हमने इस peak को माउंट हैरियत को माउंट Manipur बदल दिया, इस नाम को चेंज कर दिया है। ब्रिटिशर को लगा कि इनको फांसी देने से हम फ्रीडम मूवमेंट को खत्म कर देंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। उसके बाद महाराज कुलचंद्र ध्वज सिंह और 22 फ्रीडम फाइटर्स ने आवाज़ उठाई, उनको काला पानी भेजा गया और यहाँ माउंट हैरियत पे ही उनको रखा गया था। तो इसीलिए उनकी याद में हम माउंट हैरियत का नाम बदल के माउंट Manipur रख रहे हैं। यह अमित शाह का कहना था। अब हिस्ट्री क्या कहती है? अठारह की क्रांति के बाद एंग्लो Manipur वॉर बहुत ही इंपॉर्टेंट रहा। 1891 में यह हुआ था और यहाँ पे Manipur की वीरता सामने आई थी। 31 मार्च से 27 अप्रैल अठारह लगभग एक महीने के करीब ये वॉर चला था। देखिए, ये Manipur, ये जो नॉर्थ ईस्ट में आपको दिख रहा है ना, अहोम किंग, अहोम किंगडम था और ये Manipur किंगडम था। Manipur किंगडम वैसे तो बहुत पहले डेवलप हुआ था, 1110 से लेकर 1947 लगभग 800 साल तक Manipur किंगडम चला। हम ये हिस्ट्री, नॉर्थ ईस्ट की हिस्ट्री पढ़ते नहीं, अहोम किंगडम है, Manipur किंगडम है, बहुत ही बड़ा किंगडम था भाई। और 1824 आते आते ये ब्रिटिश के पास चला गया। सब्सिडरी अलायंस इन्होंने ब्रिटिश इंडिया से की थी ना, ये चीज है। लेकिन फिर इनका दोबारा उदय होता है, ये प्रिंसली स्टेट बना अठारह सौ इक्यानवे में। देखिए 1110 में हम ये देखते हैं कि कांगलेपॉक किंगडम की स्थापना हुई, वहीं से ही Manipur किंगडम आया और 1824 में ब्रिटिश का प्रोटेक्टोरेट बन गया और अठारह सौ इक्यानवे में ये प्रिंसली स्टेट बना। यही जब ये पूरी वॉर हुई थी ना तब, तो अठारह सौ सत्तावन की वॉर ऑलरेडी हो चुकी थी। अब दोस्तों यहाँ पे एंग्लो Manipur वॉर अठारह सौ इक्यानवे में क्या था कि ब्रिटिश के साथ मणिपुरीज ने लड़ाई की कि हमको तो आजादी चाहिए, हम कुछ नहीं चाहिए, मतलब हम कुछ नहीं जानते, हमको तो चाहिए आजादी। हालाँकि ब्रिटिश की विक्ट्री हुई थी, ब्रिटिश जीता था और उसमें ब्रिटिश का ही मेदुंगू चूरचंद को राजा बनाया था। ब्रिटिश जो चाहता था वही हुआ, लेकिन इसने Manipur की ताकत दिखा दी कि ये कितने ज्यादा ताकतवर हैं। ये चीज है। अभी तक सेल्यूलर जेल बना नहीं है, वो तो अठारह सौ पंचानवे के बाद ही बनेगा। लेकिन ये लड़ाई हुई अठारह सौ इक्यानवे में, तो कूलचंद्र और जो प्रिजनर्स थे, जो सिपाही थे, मतलब जो हमारे, अ, मतलब जो कैदी थे, उनको माउंट हैरियत में ही रखा गया था, Feruganj tehsil of South Andaman district. तो ब्रिटिश डॉक्यूमेंट के हिसाब से Manipur स्टेट आर्काइव से जो मिले हैं, तेईस आदमी इंक्लूडिंग राजा कूलचंद्र और उनके भाइयों को they were transported for life to the Andamans. कुछ मर गए और कुछ को रिलीज कर दिया गया, मौत से पहले उनको कहीं और शिफ्ट कर दिया गया था। तो तेरह अगस्त को, हर दिन तेरह अगस्त को जो Manipur के लोग हैं वो पेट्रियट डे मनाते हैं।
किसकी याद में? उन सिपाहियों की याद में जिन्होंने ब्रिटिशर से लड़ते लड़ते अपनी जान दे दी। सलाम है ऐसे सिपाहियों को, ऐसे फ्रीडम फाइटर्स को। तो इसीलिए इनके सैक्रिफाइस को ऑनर करने के लिए एंग्लो Manipur वॉर से इसकी हिस्ट्री आप रिलेट कर सकते हैं। माउंट हैरियट को माउंट Manipur बोला गया है। अब माउंट हैरियट को नेम, माउंट हैरियट को माउंट हैरियट बोला क्यों जाता है? इसका ब्रिटिश कनेक्शन है। थर्ड हाईएस्ट peak है Andaman में, निकोबार आइलैंड में, और ये समर हेडक्वार्टर्स था चीफ कमिश्नर ड्यूरिंग ब्रिटिश राज। और ब्रिटिश आर्टिस्ट और फोटोग्राफर हैरियट क्रिस्टीना टाइलर, उनके नाम पे इसको रखा गया था। ये वाइफ थी रॉबर्ट क्रिस्टोफर टाइलर की। अब रॉबर्ट क्रिस्टोफर टाइलर सिपाही थे ब्रिटिश इंडियन आर्मी में और उनकी बीवी थी, ये फोटोग्राफर थी। अठारह से अठारह तक टाइलर सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस थे, एसपी थे ये पोर्ट ब्लेयर के। तो डिस्ट्रिक्ट ऑफिशियल साउथ Andaman के ये बताते हैं कि यहाँ पे कॉलोनियल बंगलो था, माउंट हैरियट में बहुत सारे कॉलोनियल बंगलो हुआ करते थे। अभी तो ये फॉरेस्ट गेस्ट हाउस है, माउंट हैरियट नेशनल पार्क के बगल में ही है। यहाँ पे बहुत सारी बर्ड स्पीशीज आपको देखने को मिलेगी। तो जैसा कि मैंने एंग्लो Manipur वॉर वही अठारह सौ इक्यानवे में ही हुआ था। Manipur की हिस्ट्री में बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट है क्योंकि अठारह सौ इक्यानवे में ही जैसे ब्रिटिश जीता तो Manipur को एक प्रिंसली स्टेट घोषित कर दिया गया। और वही है कि तख्ता पलट हो गया था यहाँ पे Manipur में। इंटरनल फैक्शनलिज्म बहुत ज्यादा था, आपस में ये लोग लड़ते रहते थे। ब्रिटिश सरकार ने इस इंटरनल डिसेंशन का फायदा उठाया, जो रॉयल फैमिलीज में कि हम गद्दी पे बैठेंगे, हम गद्दी पे बैठेंगे। और ब्रिटिशर ने सोचा कि क्या बात है, हम इसका फायदा उठा के इनमें वॉर छिड़वा देंगे और उसके बाद फिर सब पूरा का पूरा Manipur हमारा हो जाएगा। अठारह सौ छियासी में जब सूर्यचंद्र ने वो गद्दी पे बैठे, चंद्र कीर्ति सिंह का देहांत हो गया और सूर्यचंद्र जो थे वो गद्दी पे बैठे। तब Manipur का जो किंगडम था वो ब्रिटिश रूल के अंदर नहीं था, लेकिन यस ब्रिटिश के साथ कॉन्टैक्ट तो थे ही, ट्रीटी साइन कर रखी थी। अब सूर्यचंद्र का एसेंशन जो था, जो था वो बहुत ज्यादा कंट्रोवर्शियल था। अब इनके भाई थे कुलचंद्र, टिकेंद्र राजीव, इन सबने रिवोल्ट कर दिया इनके अगेंस्ट, ठीक है, दोनों ने रिवोल्ट कर दिया। फर्स्ट फेज ऑफ वॉर में तो ब्रिटिश ने सरेंडर कर दिया, इतनी बुरी तरीके से मारा। क्विंटन जो कि ब्रिटिश ऑफिसर थे, ऑफिशियल थे, उनको पब्लिकली एग्जीक्यूट किया गया। लेकिन सेकेंड फेज में ब्रिटिश ने Manipur को अटैक किया, तीनों साइड से अटैक किया और कांगला फोर्ट इम्फाल जो कि रॉयल घराना था, यहाँ पे राजा महाराजा रहते थे, उसको जीत लिया। प्रिंस टिकेंद्र चीत और बाकी चार अदर्स को फांसी दे दी गई और कुलचंद्र और बाईस अदर्स यानी कि तेईस को Andaman आइलैंड पे यही माउंट हैरियट पे भेज दिया गया। बहुत लोग बोलते हैं कि भाई ये जो वॉर था ब्रिटिशर की कमर तोड़ के रख दी थी। ब्रिटिशर हारे जरूर थे लेकिन हार के जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं। यहाँ पे इनके इंपॉर्टेंट ऑफिसर्स को मारा गया था, मार दिया गया था, पब्लिकली एग्जीक्यूट कर दिया गया था ब्रिटिशर को। और ये एक जनरल अपराइजिंग थी ब्रिटिश रूल अठारह सौ सत्तावन के बाद, ये बहुत बड़ी अपराइजिंग थी। Manipur इसके बाद ऑफिशियल प्रिंसली स्टेट हो गया और indirect rule of the British हो गया। ज्यादातर जो प्रिंसली स्टेट थे देखिए, ब्रिटिश इंडिया में टोटल बारह प्रोविंस थे और इधर प्रिंसली स्टेट तो भारत उस समय दो में डिवाइड था, लेकिन ज़्यादातर प्रिंसली स्टेट वो indirect rule of the Manipur sorry indirect rule of the Britisher के ही थे। और सेल्यूलर जेल बनाई गई थी, आपको पता ही है। उसके बाद फिर ये सेल्यूलर जेल खोली गई, यहाँ पे बहुत सारे सिपाहियों को रखा गया। बाद में जब भारत आज़ाद हुआ तो सारे सिपाहियों को छोड़ भी दिया गया, उससे पहले ही छोड़ दिया गया था। ये सेल्यूलर जेल है, बहुत ही खूबसूरत है। और सेल्यूलर जेल पे मैंने एक पूरा लेक्चर लिया, आप ज़रूर देखिएगा वो। खुश रहिए, पढ़ते रहिए, सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग ऑफ।